यह कोई अलग क्रियेशन के लिए रखा हुआ था बहुत बड़ी सेलो ट्रे में था और उपर कोई फिगर रखी थी उसके साथ उसको मैं अटेश करने वाला था पर तुफान आया उसमें वो पूरा डह गया खराब हो गया फिर इस प्लांड को निकाला तो बहुत सारी रूट्स थी तो मैंने इस तरह उसको यहां अलग तरीके से लगाने के लिए सोड़ दिया और पूरा प्लांड को मैंने कट बेक कर दिया है तो पूरा प्लांड निकाल डिए ठीक क嗎 भूगी ब्रांचे नएजे आ रही है तो हमें यह कैंट भी करनी है कि हुआ इसको पीच्चे को देटा है जिस उर नए ब्रांचات जितना ब्रांच प्लांट यह मेच्चौर होता रही जल्दी इसकी लीफ रेडेक्शन होता एल लिए इसमें आप देख सकते हैं क यह स्वादी कर दोया था कि चो टीक है इस प्रांट में किसे बुरांट में इतना जल्दी नहीं होता आप Проेम ना की वेराइटे में यह जदू साथ We EB जल्दी करता है यह हम त्रीमिनग करेंगे उतने हैं रिद्यूस करेगा अपने लेफ उस करना नहीं पड़ता तो यहां नों टेट सीजर निकालती है और इस पे हम मैंसा ध्यान दखना है दुश्तों प्रेमना में यह बहुती बुरी तरीके से निकलते हैं ब्रांच इसलिए और हो सकता है इस ब्रांच को हमें थोड़ा मोटा भी करना पड़े क्योंकि यह बेस से निकल रहा है तो थोड़ी मोटी होनी चाहिए उसकी साइज और इसकी वज़े से यहां ज़्यादा वायर बाइट हुआ है बेस भी ज़्यादा मोटा होता है अगर बेस के करीब कोई ब्रांच इस तरह निकलती है तो इसको बहुत ज़्यादा जल्दी वायर बाइट पकड़ लेता है क्योंकि थिकनेस बढ़ने लगती है तो उस पार्ट का जो वायर है उसको हमें जल्दी हटाना पड़ सकता है और एरिया कॉम्प्लिकेटेट है तो फिर इस तरह कट करके ही हमें निकाला होता है और राक को नुकसा नहीं होने देना है तो मेरे ख्याल से ये जो तीन दो ब्रांचे है उसके कंपेरिजन में उसको थोड़ा सा मुझे लगता है कि मूटा करना का ज़र्द है तो इसलिए मैं इस ब्रांच को ऐसे ही छोड़ देता हूँ तो यह एक्सपोज रूट के साथ है यह प्लांट रूट एक्सपोज किये हुए हैं और कुछ और भी हो सकता है बट अभी के लिए दो मुझे इतना ही करना था क्योंकि स्प्रिंग है तो फिर बेलेंस जरूरी है प्लांट में बेलेंस मा हो तो फिर डिजाइन पूरा गरबड़ा जाता है दोस्तों तो यहां बहुत भी बड़िया सी एक कैनोपी डेवलोप करेंगे हम और जितना हो सके इतना हमने बेंड करने की कोशिस की होगी अब और ज्यादा भी हम बेंड कर सकते हैं यहां अब जितना जाहू तरह दुसरी बार में यह स्टेबल हो जाता है तो हम एक बार फिर से मौका मिलता हमें कि हम उसको ऐस तरह और जदा मोड सके और को इकामेटिक ना सके यहां में वायर लपे लेता हूं जिससे यह प्लेश हो जाये इसलिए वाइर इंग किया जाता है और वाइर कट किया है मैंने जहां यूस नहीं था इससे ब्रांच को भीना नुकसान हो और हमें बेंडिंग मौमेंट भी मिल गया तो जरूरी नहीं है कि हमने वायर को कहीं से यहां बेस पॉइंट चे एंकर पॉइंट से निकाला पर यह ऐसे ही बना हुआ है और उसका उप्योग करके या यूस करके हमने ब्रांच को भी इस त जाहिए उसमें जिससे उसको भी हम अच्छे से होल्ड कर वापार यह थोड़ी स्ट्रेट जा रही थी तो यहां कोई केनोपी बनेगी दोस्तों तो इसी तरह किसे कुछ न कुछ आईडियास आते रहते हैं और हमें एप्लाई करते रहना है जोस्तों कैसा लगा वीडियो ज उसमी हो सकता है यह केवल बेचिक स्टाइल एचीव करने के लिए उसको रखा गया है यानि ट्रेनिग हो रही है बाद में हम प्लान को कहीं लेंस्केप में किसी टॉन पे कहीं भी लगा सकते हैं उस रूट्स जो डाइबेक कर गई है तो चले मिलते हैं दोस्तों इसे ही बन कर दोस्तों बया हैं?